फ्रेंड्स, आपके घर में कुछ इस तरह से कंटेनर आते ही रहते होंगे। अक्सर बाहर का खाना आ जाता है और इस तरह के कंटेनर बच जाते हैं, लेकिन आज इससे मैं बहुत ही सुंदर सा DIY बनाने जा रही हूँ जो मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे बहुत ही ईज़िली तैयार कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो बॉक्स लिए हैं जिसमें खाना आया था बाहर से, तो मैं इसी का DIY बनाने जा रही हूँ। बहुत सुंदर सा प्लांटर बनकर तैयार हो जाता है। अगर इसे आप ऑनलाइन ख़रीदते हैं तो ये तीन सौ चार सौ रुपये का मिलता है, लेकिन आप इसे घर में ही तैयार कर सकते हैं। तो मैंने पहले एक कंटेनर लिया है जिस पर येलो कलर मैं करने जा रही हूँ। तो येलो कलर जो मैं कर रही हूँ ये सारे ही कलर इनेमल कलर हैं जो जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। और इससे क्या होता है फ्रेंड्स, जो भी आप पॉट तैयार कर रहे हैं, जो ये प्लास्टिक के डिब्बे होते हैं, ये थोड़े हल्के रहते हैं। तो इस पर अगर आप इनेमल कलर करते हैं तो आपका बॉक्स जो है ना थोड़ा ज़्यादा ही मजबूत हो जाता है, कभी भी चटकता नहीं है, ख़राब नहीं होता है। तो आप इनेमल कलर का यूज़ करें। और नीचे वाले बॉक्स पे मैं ब्लू कलर कर रही हूँ। ब्लू कलर मेरा फेवरेट है। आपका कौन सा कलर फेवरेट है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके बाद कलर करने के बाद आप इनको धूप में अच्छे से सुखा लें। धूप में अच्छे से सुखा लेंगे तो इसकी मजबूती बहुत अच्छे से हो जाएगी और इस पर कुछ भी ड्रॉ करेंगे तो बहुत अच्छे से खिल कर आएगा। तो अब मैंने इसको धूप में सुखा लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर दोनों ही जगह पर होल करूँगी ताकि इसे अच्छे से टाई कर सकूँ। तो मैंने यहाँ पर पेचकस को गर्म कर लिया है। उसके बाद मैं दो होल करने जा रही हूँ। दो एक पॉट में करना है और जैसा एक पॉट में करेंगे वैसे ही बराबर पे आपको दूसरे पॉट में भी करना है ताकि इसे अच्छे से हम बाइंड कर सकें। और फ्रेंड्स, ये फ्री के प्लांटर होते हैं जो आप घर में बहुत ही ईजिली तैयार कर सकते हैं। इससे आपका गार्डन भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। ब्राइट कलर लीजिए और कलर करिए, बहुत ज़्यादा सुंदर दूर से ही दिखाई देते हैं। और यहाँ पर मैंने इसको बांधने के लिए जो टैग पिन आती है, I think tag pin ही कहते हैं, तो उसी से मैं इसे बांध रही हूँ। आप डोरी वगैरह का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये जो पिन होती है इससे बहुत ही ईजिली बंद भी जाता है और कभी खुलता नहीं है, क्योंकि ये सालों साल ऐसी ही टिकी रहती है। और फ्रेंड्स, मैं कभी भी इस तरह के डब्बे फेंकती नहीं हूँ, अपने गार्डन में ही इस्तेमाल कर लेती हूँ। मैंने आज बहुत सारे DIY बनाए, मेरे पास आज थोड़ा ज़्यादा ही टाइम था तो मैंने काफ़ी सारे गमले तैयार कर लिए हैं और बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, वीडियो में देखिए कितनी जल्दी इसको कलर किया और कितना सुंदर सा गमला तैयार हो रहा है। लगभग 400-500 का ये इस तरह का पॉट आपको ऑनलाइन मिलेगा, लेकिन आप घर पर ही बहुत ईजिली तैयार कर सकते हैं। अब ये देखिए बाइंड हो गया है। इसके बाद मैं थोड़ी सी इसमें डिटेलिंग कर ले रही हूँ। डिटेलिंग करने के लिए मैं यहाँ पर परमानेंट मार्कर का यूज़ कर रही हूँ। इससे क्या होता है, बहुत ही आसान तरीके से आप डिटेलिंग कर सकते हैं, क्योंकि पेन चलाना तो सभी को आता है। मुझे ब्रश से उतनी ड्राइंग करनी नहीं आती, लेकिन पेंट वगैरह जो ये पेन होता है उससे मैं बहुत अच्छे से बना लेती हूँ। तो मैंने आईब्रो पहले बना लिए हैं। आप जिस तरह का चाहें उस तरह का इसका फेस बना सकते हैं। अब मैं इसकी आइज़ बनाने जा रही हूँ, जो थोड़ी सी आ, मतलब नोटी नोटी सी आइज़ लगेगी। इसके बाद मैं इसकी भी डिटेलिंग अच्छे से कर रही हूँ। मैं इसी मार्कर का इस्तेमाल करती हूँ। इस मार्कर का इस्तेमाल करने से कभी भी ये पेंट ख़राब नहीं होता। एक तो इनेमल कलर है वो नहीं ख़राब होगा, दूसरा ये मार्कर है जो परमानेंट मार्कर है, आप स्टेशनरी शॉप से ले लीजिए, बहुत ही सस्ते दामों में मिल जाता है। I think दस या पंद्रह रुपए का ही मिल जाता है। इससे आप डिटेलिंग करेंगे तो बहुत अच्छे से निखर के आएगी। और ज़्यादा फिनिशिंग देनी है तो आप छोटे मार्कर, छोटा पॉइंट वाला मार्कर ले सकते हैं, लेकिन इसी से काम चल जाता है। इसके बाद मैं इसका स्माइली फेस बना रही हूँ। आप तरह तरह के फेस बना सकते हैं और ये बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। जिस तरह की आपको ड्राइंग आती है उस तरह की आप ड्राइंग करिए। और क्या होता है, इसमें बच्चों को भी आप शामिल कर सकते हैं, बच्चों से भी आप ड्राइंग करा सकते हैं अगर नहीं आता है। अब मैं यहाँ पर इसकी नोज़ बनाने जा रही हूँ, इसको थोड़ा अच्छा सा लुक दूँगी जो देखने में भी अट्रैक्टिव लगे और मेरे गार्डन को भी सुंदर बना दे। इस तरह के DIY बहुत जल्दी तैयार हो जाते हैं। मुझे लगता है मैंने इसे सिर्फ पाँच मिनट में ही बना लिया था, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा था। अब मैं यहाँ पर इसकी टाई बना रही हूँ। टाई भी बहुत खूबसूरत सी बनकर तैयार हुई। लास्ट में आप इसे देखिएगा, बहुत सुंदर सा ये प्लांटर तैयार हुआ है। आप इसमें छोटे साइज़ के प्लांट लगा सकते हैं, जैसे कि आप स्नेक प्लांट लगा सकते हैं, जेट प्लांट लगा सकते हैं, इसके अलावा विनका वगैरह लगा सकते हैं, पोर्चुलाका लगा सकते हैं, पर्सलेन लगा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं जो छोटे पॉट में बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं, जिनकी जड़ें ज़्यादा नहीं होती हैं, उन्हें आप इसमें लगा सकते हैं। और जहाँ पर हम लोग ने बाइंड किया था वहाँ पर छोटे छोटे से होल तो हो ही गए थे, तो वहाँ से ड्रेनेज होल भी बहुत अच्छा सा बन गया था। मैंने जब इसको बाद में पानी डाला तो बहुत आराम से निकल रहा था। अब यहाँ पर मैंने इसकी पॉकेट भी बना ली है। पॉकेट देखने में बहुत खूबसूरत लग रही है। वैसे तो ये मुझे ऐसे ही बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना पूरा ही तैयार कर दिया जाए। अब मैं इसकी टाई पे भी येलो कलर कर रही हूँ, क्योंकि इसकी ड्रेस येलो और ब्लू में ही मैंने रखी है। थोड़ा ब्राइट कलर लेते हैं तो गार्डन में अलग सा ही लुक दिखाई देता है। अगर आप लाइट कलर कर देते हैं तो लाइट कलर में ना प्लांट उतने अच्छे तो लगते हैं, प्लांट तो सभी अच्छे लगते हैं, लेकिन लाइट कलर उतना गार्डन में खिल कर नहीं आता है। आप ब्राइट कलर लीजिए तो बहुत खिल कर आते हैं। आप यहाँ पर ग्रीन कलर भी यूज़ कर सकते हैं, डार्क रेड यूज़ कर सकते हैं। तो ये अब पूरा बनकर तैयार हो गया है। इसके अलावा मैं इसके हैंड बनाने जा रही हूँ। बच्चों के जो पजामे होते हैं उसमें जो नारा होता है यही बचा हुआ था, तो मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। जहाँ से हमने बाइंड किया था वहाँ पर इसको धीरे से अंदर करेंगे तो बहुत आसानी से ये अंदर चले जाएगा। इसके हैंड वगैरह बनाने के लिए आप आराम से हैंड बना सकते हैं। तो मैंने इसको थोड़ा सा उचकाया, उसके बाद इसकी डोरी को अंदर डाल दिया। अब जितने बड़े मुझे हैंड रखने हैं उतनी बड़ी मैं डोरी रखूँगी। और आपने ध्यान नहीं दिया होगा, मैंने इसका तिलक भी कर दिया क्योंकि मुझे बहुत सुंदर सा लग रहा था, कुछ थोड़ा थोड़ा सा खाली लग रहा था तो मैंने यहाँ पर कर दिया। इसके अलावा ये बॉटल के जो ढक्कन पड़े थे इसी से मैं इसके हैंड बनाऊँगी। सबसे पहले इसको मैं मैंने इसमें होल कर लिए थे, इसी में ये डोरी डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा गांठ लगा दूंगी जिससे ये सिक्योर हो जाएगा, नीचे गिरेगा नहीं। तो आपको साइज़ का ध्यान रखना है, जितने भी बड़े हैंड रखने हैं आप उतना ही डोरी को रखेंगे, बाकी आप कट कर दीजिएगा।
और फ्रेंड्स।
एक इसका हाथ बनकर तैयार हो चुका है। अगर आपके पास थोड़ा स्पेस ज़्यादा हो तो आप पैर भी बना सकते हैं इसी तरह से जैसे मैंने बनाया है। उसको आपको नीचे की साइड चिपकाना होगा, लेकिन मुझे हाथ से ही कंप्लीट लग रहा था, मुझे इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी तो मैंने सिर्फ इसको दो हाथ बना दिए और बहुत सुंदर लग रहा था। चलिए अब इसमें अपना प्लांट लगा लेते हैं। ये देखिए गमला बनकर तैयार हो गया है। मैंने इसमें स्नेक प्लांट लगाया है जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, मेरे गार्डन को अलग सा लुक दे रहा है। जब ये सारे ही प्लांटर आप बनाकर अपने गार्डन में रखते हैं तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का DIY, सिर्फ पाँच मिनट में बनकर तैयार होने वाला और वेस्ट मटेरियल से छोटे से डब्बे से मैंने ये सुंदर सा DIY बनाया है। अगर आपको पसंद आया हो तो आप भी इस तरह से इसको तैयार कर सकते हैं, वो भी मिनटों में। तो फ्रेंड्स कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Thank you.